Hello friends, very very good morning. कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। अगर आप लोग पिछली प्रैक्टिस सेट के वीडियोस को नहीं देखें तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको GK topic wise, Hindi topic wise and B.Ed entrance exam का प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिल जाएगा। पीडीएफ वगैरह फ्री में चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है education with sahil. वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दे दिया हूं, तो आप लोग जाके ज्वाइन हो सकते हैं। वहां से आप लोग बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं सारे पेपर्स की पीडीएफ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 50 प्रश्न में से आपके जितने भी प्रश्न सही हों तो लास्ट में आप लोग अपना नाम और स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताइएगा। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ आप देख सकते हैं ब्लड से है कि जिसका ब्लड ग्रुप ओ हो वो जो है किस रक्त समूह वाले व्यक्ति से रक्त ले सकता है, ये आपको बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान रखिएगा। जिसका ब्लड ग्रुप ओ हो तो वो केवल ओ ब्लड ग्रुप वाले से ही जो है रक्त ले सकता है। ठीक है, ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, और ओ जो है सबको ब्लड दे सकता है, यानी कि ये सर्वदाता होता है। सर्वग्राही कौन सा होता है? ए बी, यानी कि ये सबसे ग्रहण कर सकता है। ठीक है, ओ सबको दे सकता है, सभी ग्रुपों को। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको याद रखना है। ब्लड का पीएच मान कितना होता है? 7.4। और जो ब्लड का कलर रेड होता है वो किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन के कारण होता है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के लिए कितने सदस्य मनोनीत हो सकते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, तो ध्यान रखिए कि राष्ट्रपति द्वारा जो है राज्यसभा के लिए कितने सदस्य मनोनीत हो सकते हैं? टोटल 12 सदस्य मनोनीत हो सकते हैं। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। मैं आपको बता दूं, अगर आपको 2021 में यूपी से बीएड करना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए। आप सभी को पता है कि बीएड की जो भी अपडेट्स रहती हैं वो अपडेट आपको मेरे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। एग्जाम के बाद क्या क्या प्रोसेस होता है, काउंसलिंग कैसे होती है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स बना बनवाने होते हैं, तो वो सारी जानकारियाँ मैं आपको इस चैनल के माध्यम से देता रहूँगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज, प्रजातियों की उत्पत्ति की रचना किसकी है? ये प्रजातियों की उत्पत्ति जो है किसकी रचना है? तो ये रचना है चार्ल्स डार्विन की। ठीक है, ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, प्रो अमर्त्य सेन ने निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में विश्वव्यापी प्रसिद्धि अर्जित की थी? अमर्त्य सेन ने, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, स्टार लगा लीजिएगा इस क्वेश्चन में। तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में जो है विश्वव्यापी प्रसिद्धि अर्जित की थी। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसी भारतीय राज्य की मुख्यमंत्री बनने वाली प्रथम महिला कौन थी?
तो वो थी सुचेता कृपलानी। किस राज्य की ये थी? यूपी की, ठीक है, यूपी की मुख्यमंत्री बनी थी, ठीक है, सबसे पहले। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ईवीएम का आशय क्या है? ईवीएम, इससे तो आप लोग जरूर परिचित होंगे। तो ईवीएम का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। क्या होता है? Electronic voting machine. Option C वाले में दिया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, गीत गोविंद की रचना किसने की थी? स्टार लगा लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गीत गोविंद की रचना किसके द्वारा की गई थी? जयदेव के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? जयदेव के द्वारा की गई थी। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और जितना भी लोग प्रैक्टिस कर तो सॉल्व कर रहे हैं, फटाफट वीडियो को लाइक कर दें। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, निम्नलिखित में से बेमेल को पहचानिए। कौन सा इसमें बेमेल है आपको बताना है, कौन सा पुरस्कार? तो इसमें बेमेल है आपका ज्ञानपीठ वाला, ठीक है। ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अस्थियां किसमें वातिल होती हैं? अस्थियां जो हैं किसमें वातिल होती हैं आपको बताना है। नाइन का राइट आंसर बताने का प्रयास करें। तो अस्थियां जो हैं पक्षियों में वातिल होती हैं। ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सूर्य में ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया का नाम क्या है? सूर्य में ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया का नाम क्या है? तो वो नाम है प्रक्रिया का नाभिकीय संलयन। क्या है? नाभिकीय संलयन। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ग्रहण किस प्रकाशीय परिघटना के कारण लगते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। तो ग्रहण किस प्रकाशीय परिघटना के कारण लगते हैं? विवर्तन के कारण लगते हैं। किसके कारण? विवर्तन के कारण लगते हैं। ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, ऑक्सीकरण पर ऊर्जा की अधिकतम मात्रा निम्नलिखित में से कौन पैदा करता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ट्वेल्व वाला। ऑक्सीकरण पर ऊर्जा की अधिकतम मात्रा निम्नलिखित में से कौन पैदा करता है? वो पैदा करता है वसा। क्या? वसा पैदा करता है। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, विद्युत लेपन के लिए सामान्यतः प्रयोग की जाने वाली धातुएं कौन सी हैं? सभी लोग जवाब दीजिए। विद्युत लेपन के लिए सामान्यतः प्रयोग की जाने वाली धातुएं कौन सी हैं? वो धातुएं हैं my dear friends chromium, copper और निकल। यही हैं विद्युत लेपन के लिए प्रयोग की जाने वाली धातुएं, तीनों याद रखना है, ठीक है। ऑप्शन इसका बी वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर आपका Syllabus कंप्लीट हो गया हो तो आप लोगों को जो अब ज़रूरत है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट सॉल्व करना एंड रिवीजन करना। जितना आप लोग पहले पढ़ चुके हैं उतना रिवीजन के लिए। रिवीजन के लिए अगर आपके पास कुछ मटेरियल नहीं है, अच्छा कंटेंट नहीं है, तो आप लोग हमारे क्रैश कोर्स को जो है परचेज कर सकते हैं। इसमें आपको GK topic wise, Hindi topic wise, reasoning topic wise, कला वर्ग के एंड जनरल साइंस के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। सारे के सारे हिंदी लैंग्वेज में होंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे। पूरी 490 पेज की ये पीडीएफ है, ठीक है, चार सौ इक्यानवे पेज की ये पीडीएफ है। अगर आप लोग इसे अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो ज़्यादातर जो क्वेश्चंस आपको मिलेंगे वो इसमें, ये, ये भी मैं नहीं कह रहा हूँ कि पूरे आपको मिल जाएंगे, हाँ इसे अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छा खासा आप लोग स्कोर करके आएंगे एग्जाम में, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके परचेज कर सकते हैं। साथ ही इसमें टेन ईयर के प्रीवियस ईयर पेपर्स भी आपको मिलेंगे, मात्र एक सौ उनचास रुपये में सारा मटेरियल आपको मिल रहा है। और कुछ डाउट्स वगैरह हो तो Instagram पे फॉलो कर लीजिए, और पीडीएफ परचेज के में कोई प्रॉब्लम हो रही तो seven nine zero five six three two five double three पे आप लोग कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। चलिए कंटिन्यू करते हैं क्लास को। अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं, निम्नलिखित में से किस ऑटोमोबाइल के रेचन से कैंसर हो सकता है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड के रेचन से कैंसर हो सकता है। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, ओजोन परत के ना होने पर वायुमंडल में कौन सी किरणें प्रवेश कर जाएंगी? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है my dear friends. Ozone परत के ना होने पर वायुमंडल में कौन सी किरणें प्रवेश कर जाएंगी? आज जो है जो तीन सौ क्वेश्चंस आपके बचे हैं जीके के, वो भी क्वेश्चंस मैं करवा दूंगा। पाँच सौ वाली क्लास अगर आप लोग नहीं देखे हैं पाँच सौ क्वेश्चन वाली, तो जाके देख लीजिए। तीन सौ क्वेश्चंस मैं आज एक ही क्लास में करवा दूंगा। तो ओजोन परत के ना होने पर वायुमंडल में कौन सी किरणें प्रवेश कर जाती हैं? पराबैंगनी किरणें जो हैं प्रवेश कर जाती हैं ओजोन परत के ना होने पर। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये क्वेश्चन तो मैं आपको कई बार करवाया हूँ। ये जो कीबुल, कहीं कहीं कैबुल, कहीं कहीं कीबुल देखने को मिलेगा। तो जो कीबुल लामजाऊ पार्क है, जो विश्व का एक अकेला तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, ये कहाँ पर है, किस राज्य में है? सभी को पता होगा, मणिपुर में। ठीक है, किस झील में है? लोकटक झील में। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, अगला प्रश्न, एन आई ई ओ का पूरा स्वरूप क्या है? इसका फुल फॉर्म आपको बताना है। एन आई ई ओ, इसका फुल फॉर्म बताने का प्रयास करें सब लोग। इसका my dear friends जो फुल फॉर्म होगा, एन का मतलब हो जाएगा न्यू, आई का मतलब इंटरनेशनल, ई का इकोनॉमिक, ओ का ऑर्डर। ऑप्शन डी वाला जो कि मैच कर रहा है। ठीक है, अगला यहाँ पर देख सकते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन मैं करवाया भी हूँ और आपको याद भी होगा कि भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य का एक नृत्य नाटक कुचिपुड़ी है। और स्टार लगा लीजिएगा, बहुत बार पूछा जाता है। तो कुचिपुड़ी जो है आंध्र प्रदेश का ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम का लक्ष्य उपलब्ध कराना है। राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम का लक्ष्य उपलब्ध कराना है, क्या है ये आपको बताना है, उसका लक्ष्य क्या है। My dear friends, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों को वित्तीय सहायता प्रदान करना, ये भी इसका लक्ष्य है। बहुत गरीब लोगों को वृद्धावस्था पेंशन देना, गरीबों के लिए बीमा, यानी कि उपयुक्त सभी, ये तीनों चीज़ें हैं इनका लक्ष्य राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम का। ठीक है, तो तीनों लक्ष्य याद रखने हैं। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता कब किया गया था? स्टार लगा लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो शिमला समझौता किया गया था 1972 में। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। स्टील से बनी गोलाकार गेंद को मरकरी के पात्र में डालने पर बह जाएगी, या रह जाएगी या घुल जाएगी, ऊपर जाएगी, क्या हो जाएगी? स्टील से बनी गोलाकार गेंद को मरकरी के पात्र में डालने पर वह क्या हो जाएगी? वह जो है अंशतः मरकरी में निमज्जित हो जाएगी। क्या हो जाएगी? निमज्जित हो जाएगी। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज की आवृत्ति वाली ध्वनियों को क्या कहते हैं? 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज की आवृत्ति वाली ध्वनियों को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं श्रव्य ध्वनियाँ। क्या कहते हैं? श्रव्य ध्वनियाँ। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। शुद्ध जल विद्युत का कुचालक है क्योंकि, क्या कारण है इसका? शुद्ध जल विद्युत का कुचालक है क्योंकि स्वल्प आयनित होता है। क्या होता है? स्वल्प जो है आयनित होता है। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला एनसीएल जो है कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला एनसीएल कहाँ स्थित है? ये स्थित है पुणे में। कहाँ है? पुणे में। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। पेयजल में ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? पेयजल में ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? 25 का राइट आंसर बताने का प्रयास करें सभी लोग। तो पेयजल में ब्लीचिंग पाउडर का जो प्रयोग किया जाता है रोगाणुनाशी के रूप में किया जाता है। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। गामा किरणें की अधिकतम साम्यता होती है किसके साथ? गामा किरणें की अधिकतम साम्यता होती है किसके साथ? एक्स किरणों के साथ इसकी साम्यता होती है गामा किरणों की। ठीक है, ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। संज्ञाहारी के रूप में क्लोरोफार्म का आविष्कार किसने किया था? संज्ञाहारी के रूप में क्लोरोफार्म का आविष्कार किसने किया था? तो संज्ञाहारी के रूप में क्लोरोफार्म का जो आविष्कार किया गया था वो किया गया था my dear friends James Simpson के द्वारा। जेम्स सिम्पसन के द्वारा। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं, कोई नई अखिल भारतीय सेवा किस प्रकार शुरू की जाती है? फ्रेंड्स अगर आपका 50 में से कम से कम 30 क्वेश्चंस करेक्ट हो रहा है तो आपकी जीके की तैयारी अच्छी है। 45 भी आप लोग नहीं कर पाएंगे, चाहे आप लोग जितना भी पढ़ के जाएं। ठीक है, लैंग्वेज में आप लोग कर सकते हैं, हिंदी हो गया, इंग्लिश अगर आपकी स्ट्रांग है, क्योंकि उसमें जो चीज़ें आप लोग पढ़ के जाते हैं वही चीज़ें आएंगी, कुछ अलग से ज़्यादा नहीं पूछा जाता है। और इसमें सागर है, कहीं से भी पूछा जा सकता है, कुछ लिमिट नहीं है जीके जीएस में। तो थर्टी स्कोर, थर्टी प्लस स्कोर जाता है, थर्टी से थर्टी फाइव, फोर्टी के नीचे अगर आप लोग रहते हैं तो स्कोर अच्छा खासा है आपका, पर थर्टी से नीचे नहीं आना चाहिए। तो कोई नई अखिल भारतीय सेवा किस प्रकार शुरू की जा सकती है?
संविधान की धारा 312 के अंतर्गत संकल्प पारित करके जो है शुरू की जा सकती है। और सबसे ज़्यादा जो स्कोरिंग सब्जेक्ट है वो है आपका रीजनिंग एंड लैंग्वेज में। अगर आप लोग हिंदी लेते हैं तो इंग्लिश आपकी स्ट्रांग है तो इंग्लिश भी ले सकते हैं, कोई बुरी बात नहीं है। तो सबसे ज़्यादा रीजनिंग और लैंग्वेज, इन दोनों में अगर आप लोग फोकस कर देते हैं अच्छे से, अभी भी आज 19 जुलाई है तो अभी भी समय है प्रैक्टिस के लिए, मात्र आठ नौ से दस दिन आपके पास समय है प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो जितना हो सके उतना आप लोग प्रैक्टिस करें, ठीक है। अगर आप लोगों के पास प्रैक्टिस सेट का मटेरियल नहीं तो बताइए, मैं आपको दे देता हूँ फ्री में पीडीएफ रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दूंगा। तो जितना हो सके आप लोग प्रैक्टिस सेट सॉल्व करिए, क्योंकि समय आपके पास बहुत कम है। हिंदी और रीजनिंग में ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि यही स्कोरिंग सब्जेक्ट होते हैं, इसमें अच्छा खासा स्कोर ला लेते हैं तो अन्य अभ्यर्थियों की तुलना में आप लोग आगे निकल जाएंगे, ठीक है। तो ये बात मान के चलिएगा, लैंग्वेज में रीजनिंग में ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा दिवस अक्टूबर महीने में नहीं मनाया जाता है? सभी लोग जवाब दीजिए, कौन सा दिवस जो है अक्टूबर महीने में नहीं मनाया जाता है? पर्यावरण दिवस। ये जो है कब मनाया जाता है? सभी को पता है, जून में मनाया जाता है, 5 जून को, ठीक है। सबसे पहले किस उच्च न्यायालय ने घोषणा की थी कि बंद असंवैधानिक है? बंद असंवैधानिक है किसने, किस उच्च न्यायालय ने जो है घोषणा की थी? केरल ने। किसने? केरल ने। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अच्छा, मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ और ये क्वेश्चन मैं अभी करवाया था तो रिवीजन भी आपका हो जाएगा कि भारत में कुल जो है कितने जो है उच्च न्यायालय हैं, हाई कोर्ट, हाई कोर्टों की संख्या कितनी है, और लास्ट वाला हाई कोर्ट का नाम बताइए कहाँ पे है, किस राज्य में है, ठीक है। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा असम का प्रसिद्ध त्यौहार है? स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा अगर आप लोग फर्स्ट टाइम इस क्वेश्चन को देख रहे हैं। अगर आप लोग मुझे स्टार्टिंग से फॉलो करते आ रहे होंगे तो ये क्वेश्चन आपके माइंड में बिल्कुल सेट हो गया होगा। तो असम का जो प्रसिद्ध त्यौहार है कौन सा है? वो है बिहू। कौन सा है? बिहू है। रोंगाली कभी कभी नहीं दिखता है, केवल बिहू आपको दिखेगा। तो बिहू याद रखिए असम का प्रमुख त्यौहार है, फेमस सबसे फेस्टिवल है ये, ठीक है, असम का। भारत में न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जनसंख्या वाली क्लासेस को नहीं देखें तो जाके देखिए मेरी जी के टॉपिक वाइज वाली क्लासेस को, उसमें आपका सारा का सारा मटेरियल तैयार हो जाएगा। तो भारत में न्यूनतम जनसंख्या वाला जो राज्य है वो है सिक्किम। कौन है? सिक्किम। अधिकतम यूपी, ठीक है। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, वह औषधि कौन सी है जो दुश्चिंता को कम करती है और शांति प्रदान करती है? तो वह औषधि है प्रशातक। कौन है? प्रशातक औषधि है जो दुश्चिंता को कम करती है, शांति और प्रदान करती है, ठीक है। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, कूटक किसमें नहीं पाया जाता है? कूटक किसमें नहीं पाया जाता है? 34 का राइट आंसर बताने का प्रयास करें।
तो कूटक कुक्कुट में पाया जाता है, शुतुरमुर्ग में, मोर में, बाकी बतख में नहीं पाया जाता है कूटक। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविकी किससे उत्पन्न होते हैं? विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविकी किससे उत्पन्न होते हैं? ये जो है पेनिसिलियम से जो है उत्पन्न होते हैं। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, वह वर्णक जो वनस्पति को पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाता है कौन सा है? 36 का राइट आंसर बताने का प्रयास करें सभी लोग, और जितने भी लोग वीडियो को देख रहे हैं फटाफट वीडियो को लाइक कर दें। तो वह वर्णक कौन है जो वनस्पति को पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाता है? My dear friends, वो है फाइकोसाइनिन। क्या है? फाइकोसाइनिन, जो वनस्पति को पराबैंगनी किरणों से जो है दुष्प्रभाव से बचाता है। ठीक है, अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ग्लाइकोजिन, स्टार्च तथा सेल्यूलोज किसके बहुलक हैं? ये बहुलक हैं ग्लूकोज के। किसके हैं? ग्लूकोज के। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। काली मौत किसे कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सभी को आ भी रहा होगा। तो काली मौत कहते हैं प्लेग को। किसे कहते हैं? प्लेग को कहते हैं काली मौत। अगला प्रश्न, तारे पूर्व से पश्चिम में किस कारण ज़्यादा दिखते हैं? तारे जो हैं पूर्व से पश्चिम में किस कारण ज़्यादा दिखते हैं? पृथ्वी पश्चिम से पूर्व को जो है घूम रही, इसी कारण जो है ज़्यादा दिखते हैं। ऑप्शन इसका डी वाला करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। चंद्रमा पर कोई अंतरिक्ष यात्री नली की सहायता से नींबू का शरबत क्यों नहीं बना सकता है? साइंस का सबसे बेहतरीन क्वेश्चन है ये, क्योंकि जो है चंद्रमा पर कोई वायुमंडल नहीं है, इसी की वजह से वहाँ नींबू का शरबत नहीं पी सकता है। ऑप्शन इसका बी वाला करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, कोई कण एक समान गति पर कैसे होना चाहिए? कोई कण एक समान गति पर कैसे होना चाहिए? कोई कण एक समान गति पर कैसे होना चाहिए? उसका वेग एक समान हो सकता है। ठीक है, ऐसे ही होना चाहिए। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। वह उपकरण जो ध्वनि तरंगों की पहचान तथा ऋजुरेखन के लिए प्रयुक्त होता है क्या कहलाता है? वह कहलाता है रडार। क्या कहलाता है? रडार कहलाता है। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उस नेटवर्क टोपोलॉजी का नाम क्या है जिसमें प्रत्येक संभावित नोड द्विदिशी कार्डियां हैं? तो वो टोपोलॉजी का नाम क्या है? मेस है। क्या है? मेस है। ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। फीफा कप किस खेल से संबंधित है? स्टार लगा लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
फीफा कप का संबंध किस खेल से है? इसका संबंध फुटबॉल से है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि निम्न में से कौन सा सबसे अधिक वायु प्रदूषित करता है? कौन सबसे अधिक वायु प्रदूषित करता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड सबसे अधिक वायु को प्रदूषित करता है। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। कंप्यूटर की गति किससे मापी जाती है? जो कंप्यूटर की गति होती है उसे किससे मापा जाता है आपको बताना है। बाइट्स से। किससे? बाइट्स से मापा जाता है। ठीक है, ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा संविधान में पूर्ण वर्णित है? संविधान में पूर्ण वर्णित कौन सा है? एकल नागरिकता जो है आपका संविधान में पूर्ण वर्णित है। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। संविधान का वर्णन किसमें निहित है? संविधान का वर्णन किसमें निहित है? उद्देशिका में निहित है संविधान का वर्णन। भारत का धन संरक्षक कौन होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का धन संरक्षक कौन होता है? ऑप्शन देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे। भारत का धन संरक्षक होता है नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है कि वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि जो है महात्मा गांधी के जो द्वारा जो है प्रदान की गई थी। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सो फ्रेंड्स, ये थे जीके जीएस के आपके टॉप 25 क्वेश्चंस। इन 25 क्वेश्चंस में से आपके जितने भी क्वेश्चंस करेक्ट हुए हों तो आप लोग अपना नाम स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर देगा। अगर आपका 25 क्वेश्चंस करेक्ट हुआ होगा तो आप लोग एवरेज की स्थिति में, 30 स्कोर हुआ होगा तो आप लोग गुड की कंडीशन में हैं, 35 प्लस स्कोर किए होंगे तो एक्सीलेंट की स्थिति में आप लोग हैं। तो कौन सी स्थिति आज आपकी हुई है? 25, 30, 35 में कौन सी एवरेज, गुड, एक्सीलेंट, कौन सी स्थिति आई है, कंडीशन आई है, कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे। और क्रैश कोर्स परचेज करने में कोई प्रॉब्लम हो रही तो व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, तो Instagram- पे कुछ डाउट्स वगैरह हो तो क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। बीएड में बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको बीएड में एडमिशन लेना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। Thank you.